नमस्ते दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपनी चैनल fantasyduniya में। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग डिटेल्स में analysis करेंगे COV Comilla Victorians versus SYL Sylhet Strikers के बीच जो होगा Bangladesh Premier League T20 का ना आज का दिन का second match. First match currently चल रहा है। वीडियो में आपको बहुत सारे अलग अलग तरीके से analysis मिलेगा, प्लेयर्स के रिकॉर्ड मिलेंगे, ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं होगा, इन्फॉर्मेटिव होगा। इनके गाइस जो ट्रेंड चल रहा है ना फर्स्ट मैच और सेकंड मैच में दिन का, मतलब एक हुआ ये वाला हुआ डे नाइट वाला मैच और ये नाइट का मैच, तो इसमें जो ट्रेंड है वो भी मैं बताऊंगा और गिव अवे भी एडेड है। सिंपल गिव अवे है, मैं नीचे क्वेश्चन करने वाला हूँ, आप आंसर करोगे, नियरेस्ट आंसर को भी गाइस विनिंग दिया जाएगा। फाइव विनर्स होंगे मैक्सिमम और मिनिमम एक विनर्स तो जरूर हो सकता है। तो अभी आता हूँ analysis में, लाइक करके स्टार्ट रखना। इस मैच के रिलेटेड कोई भी और अपडेट, डेमो टीम वगैरह शेयर हो जाएगा आपके साथ टेलीग्राम पे, तो इसके लिए मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक ऐड कर दूंगा टेलीग्राम का, चाहो तो कमेंट सेक्शन में जो लिंक है उससे भी आप टेलीग्राम ज्वाइन हो सकते हो। तो दोस्तों कहाँ पे होगा? चट्टोग्राम पे होगा मैच। 160 एवरेज स्कोर है ओवरऑल, बट ये अगर दिन के मैच में, नाइट वाला मैच में आते हो, ठीक है, मैं एक मान रहा हूँ डे का मैच जो डे नाइट है और ये नाइट का मैच है। नाइट का मैच में ना आप अगर देखोगे सरप्राइजिंगली 130 पे 10, 131 फर्स्ट डे का जो सेकंड मैच था। अगला दिन जो सेकंड मैच हुआ उसमें 158 ज़्यादा बना है, बट छः विकेट वहाँ पे भी गिरा, 159 फॉर 2। और लास्ट डे का नाइट मैच में 135 पे 8, 136 पे 4। तो मैं क्या बताना चाहूँगा, यहाँ पे जो दिन का मैच होता है ना उससे ज़्यादा राइट नाइट का मैच में रिस्क होता है और उसमें उससे ज़्यादा दिन के मैचेस से नाइट के मैचेस में ज़्यादा विकेट गिरता है। एग्जैक्टली अपोजिट है जो आपको ढाका मीरपुर में दिखेगा उसका। तो आपको क्या करना है यहाँ पे ना बॉलर्स भी आपको टाइट करना है और सिलेट स्ट्रॉन्ग टीम है, अगर बॉलिंग फर्स्ट किया तो इनके ज़्यादा बॉलर और वन साइडेड टीम भी जा सकते हो, ठीक है। छः बजे ये मैच स्टार्ट होगा। सिलेट से अगर देखोगे दोस्तों मस्ट भी कौन बनता है, नजमुल हुसैन शांतो, बैट बॉल दोनों से पॉइंट देगा, नहीं यार बॉलिंग करेंगे नहीं, बट बैटिंग से पॉइंट देंगे, कैचेस भी लेते हैं, बढ़िया कैप्टन वाइस कैप्टन पिक है। बट because ये नाइट का मैच है जहाँ पे रन ज़्यादा बन नहीं रहा है तो मैं कैप्टन नहीं बनाऊंगा बैट्समैन को। हरीश ने लास्ट मैच में 44 का नॉक खेला था, बट कितना आप ट्रस्ट करोगे थोड़ा बोलना मुश्किल है। थोड़ा ओपोनेंट का बॉलिंग देख लो एक बार, उसके बाद ट्राई करना है तो करो। और ऐसे भी नाइट के मैच में थोड़े से रन कम बन रहे हैं। मुशफिकुर रहीम दोस्तों देखो, तौहीद हृदय अगर नहीं आता है तो मुशफिकुर रहीम इंपॉर्टेंट रहेगा। दो रीजन, एक तो आपको इक्कीस से पॉइंट देगा, दूसरा दोस्तों आपको बैटिंग से भी मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करते हुए दिखेगा, एक्सपीरियंस प्लेयर है, थ्रो करके नहीं आएगा। देखोगे तो सत्ताईस अट्ठाईस तीस, तीन ट्वेंटी प्लस स्कोर है, एक आधा दो कैच अगर मिल गया तो थर्टी फाइव फोर्टी पॉइंट इनसे मिलेगा आपको। जकीर हसन प्लेयर सॉलिड है, अगर आपको रिस्क लेना है तो जरूर लो। मैं बोलता कि अगर बैटिंग फर्स्ट होता और या फिर डे वाला मैच होता, डे वाले मैच में मैं इसके साथ रिस्क लेता, मुझे प्लेयर क्वालिटी लग रहे। और तौहीद हृदय अगर आया तो मुशफिक नीचे आएगा, जकीर भी नीचे आएगा, वन डाउन तौहीद खेलेगा। थिसारा पेरेरा बैट बॉल दोनों से पॉइंट दे सकता है, ये नाइट वाला मैच में बॉलर्स इंपॉर्टेंट है, ये दोनों से पॉइंट देगा तो definitely must pick. Last match में इमाद वसीम आया था मुशफिकुर के बाद, अब इनका प्रमोशन होता है, कभी कभी ऊपर जाते कभी नीचे जाते। इंपॉर्टेंट प्लेयर है इमाद वसीम, आप छोड़ नहीं सकते हो, डेफिनेटली एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर है, ठीक है, आप रख लेना। लास्ट मैच में ग्यारह रन बनाया था, मैंने वो नीचे लिख दिया, माफ़ी चाहता हूँ उसके लिए।
तीसारा इमाद दोनों मस्ट पिक है। मशरफ ने लास्ट मैच में सिर्फ एक ओवर डाला, वो इनिंग्स का लास्ट वाला ओवर। क्यों? क्योंकि रूबेल आया था लास्ट मैच में। अगर रूबेल खेलता है तो मशरफी का ओवर शायद कटे। देखो एकदम एक ओवर डालेगा ऐसा नहीं, दो तो डाल ही सकता है very easily. Mohammad Amir very decent pick और मेरे हिसाब से ये नाइट वाले मैच में बॉलर्स बहुत कुशल है और ऐसे बॉलर जो एक आधा विकेट ले ही जाता है ऑलमोस्ट हर मैच में, तो गैस छोड़ नहीं सकते इसमें। अगर आप देखोगे दोस्तों ओपनिंग बॉलिंग में कौन आएगा, रूबेल आएगा, इमाद वसीम, मोहम्मद अमीर। डेथ में कौन, मशरफे, मोहम्मद अमीर, रूबेल करते हुए आपको दिखेंगे। COV से अगर देखोगे लिटॉन दास, देखो COV टीम बहुत खराब नहीं है, एक ही मैच विन किया है, वो लास्ट मैच था। प्लेयर अच्छा है दोस्तों इनके पास बहुत सारे। लिटॉन दास सीनियर, मोहम्मद रिजवान है, इमरुल काइस है, बट लास्ट मैच में मोहम्मद रिजवान बहुत ही स्लो नॉक खेला था, ज़रूरत नहीं था हाई स्ट्राइक रेट से बैटिंग करना, बट स्टिल थोड़ा ज़्यादा ही स्लो खेला, ठीक है। Mohammad Liton Das very very important pick. Imrul Kayes decent सा पिक है, बट उतना खास किया नहीं है। इन इस टीम का ना मिडल ऑर्डर मुझे खास लगता नहीं है। देखो जो भी है लिटन और मोहम्मद रिजवान, उसके बाद इमरुल है, जॉनसन है, जकीर अली है, खुशदिल शाह। यहाँ पे बड़ा नॉक आपको खुशदिल से दिखने से दिखेगा। रेस्ट गाइस कोई भी यहाँ पे बड़ा स्कोर नहीं कर पा रहा है और हिटिंग भी बहुत अच्छे से नहीं करते ये। बेसिकली आप नहीं जानते इमरुल काइस को हिटर के रूप से। ज़कीर अली अब एक मैच में 57 का नॉक था, वो शायद जितना मुझे याद आ रहा है वो डे का मैच था शायद, और अगर देखोगे नाइट के मैचेस में कुछ खास किया नहीं है। और नीचे अगर आओगे तो दोस्तों मुसद्दिक हुसैन यहाँ पे मुश्किल हो रहा है नाइट के मैच में बैटिंग करना, तो इनको मुश्किल आएगा। ओपनर इनके पास क्वालिटी बॉलर्स है। जॉनसन चार्ल्स प्लेयर तो अच्छा है, बट इनका ना आइडियल पोजीशन ओपनर है, इतना नीचे ढाका का स्लो ट्रैक में इनको थोड़ा मुश्किल आ सकता है, खास करके स्पिनर्स के अगेंस्ट। ये राइट हैंडेड बैट्समैन है, सबको पता ही होगा, ठीक है। हसन अली, इस टीम का अगर बॉलिंग देखोगे, बॉलिंग खास चला नहीं है। हसन अली का लास्ट मैच में पिटाई बहुत ज़्यादा था। तनवीर इस्लाम दोनों मैच में दो और चार विकेट निकाला, ये प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेगा। इनका लास्ट ईयर भी बहुत ही अच्छा था, शायद तेरह चौदह विकेट भी निकाले थे। Mukidul Islam guys bowling first लेना है तो ले सकते हो, क्योंकि डेथ में आ रहा है, लेंथ हिट करता है बेसिकली, और बिकॉज ये लेंथ हिट करता है तो अच्छा खासा बॉलिंग कर सकता है इस ट्रैक में, खास करके गाइस नाइट के मैचेस में थोड़े विकेट ज़्यादा गिर रहे हैं। अबू इधर सरप्राइजिंगली एक भी ओवर नहीं डाला। दोस्तों ये टीम है ना, इनका बॉलिंग मुझे स्ट्रॉन्ग नहीं लग रहा है। ऐसे भी आप खुशदिल शाह को रखोगे, मुसादिक को रखोगे जो एज ऑलराउंडर प्ले करेगा, बैट बॉल दोनों से पॉइंट देगा, तो आप एक्स्ट्रा बॉलर अगर लेना है तो बॉल फर्स्ट तनवीर इस्लाम ले लो, ठीक पिक होगा, ठीक है, ठीक ठाक पिक होगा। रेस्ट गाइस आप यहाँ पे कोई गारंटी नहीं है कौन लेगा। हाँ बॉल फर्स्ट अगर लेना है तो हसन अली को ट्राई कर सकते, हसन अली को ट्राई करना है तो कर सकते हो, बट वो बॉल फर्स्ट ट्राई करना है। तनवीर इस्लाम डिसेंट पिक है, दोनों कंडीशन में रख सकते हो, बट एक बार देख लेना ओपोनेंट का जो टॉप ऑर्डर है ना, वो दोस्तों देखोगे तो नजमुल हुसैन शांतो करेंटली इन्फॉर्म है, हरीश भी ठीक ठाक खेल लेता है, जकीर हसन लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, अगर आता है तौहीद तो वो राइट हैंडेड आएगा, अदरवाइज लेफ्ट हैंडेड जकीर खेलेगा। तो यहाँ पे ये जो है मुझे नहीं लगता तनवीर इस्लाम को इस मैच में एक से ज़्यादा विकेट मिलना चाहिए। अगर तौहीद आता है तो बात अलग है, क्योंकि उस कंडीशन में राइट हैंडेड बैट्समैन भी आ जाएगा Towhid, but rest guys Najmul Islam अच्छे फॉर्म में लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन। दोस्तों one down Zakir left handed batsman, Mohammad Haris decent खेल लेता है स्पिन, वो राइट हैंडेड बैट्समैन है सिर्फ।
तो बेटर होगा मुसादिक खुशदिल के साथ जाओ जो बैट बॉल से पॉइंट देगा। सीओ भी डेफिनेटली थोड़ा सा वीक है, खास करके इनका मिडल ऑर्डर वीक है। ओपोनेंट का death bowler and middle over के बॉलर्स को विकेट मिल सकता है गाइस इस मैच में। Opening bowling Hasan Ali, Tanvir Islam, Mosaddek. Death में हसन अली, मुकिदुल और खुशदिल करते हुए आपको दिखेंगे गाइस। रेस्ट ये प्लेयर्स तो फिलहाल अवेलेबल नहीं है। मुस्तफ़ीज़ अगर खेलता है दोस्तों टीम स्ट्रांग हो जाएगा, उस कंडीशन में बात अलग है, अदरवाइज मुस्तफ़ीज़ नहीं खेलता है तो गाइस टीम का हालत थोड़ा मुझे फिलहाल खास करके बॉलिंग में कुछ खास लग नहीं रहा है। फिलहाल दोस्तों मैंने ये टीम क्रिएट किया जहां पे आपको दिखेगा एस कैप्टन मोहम्मद रिजवान जो सेफ है, इमाद वसीम हमारे वाइस कैप्टन है फिलहाल के लिए। डेफिनेटली ये टीम स्ट्रांग है तो इनके प्लेयर्स को बैक कर सकते हो, इनको कैप्टन बना सकते हो क्योंकि ये लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन भी है। और यहाँ पे तो हो गया ये लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, मुसादिक अगर करेगा भी तो थोड़ा दिक्कत दे सकता है। रेस्ट कैस यहाँ पे फिर से बनाना होगा आपको दिखेगा। तो फिलहाल ये रहेगा मेरा टीम। बॉलिंग फर्स्ट इनको कैप्टन बना सकते हो क्योंकि इनका बैटिंग अगर देखोगे बहुत हद तक रिजवान के ऊपर डिपेंडेंट है और लिटॉन और ये अमीर अगर डेथ में आता है तो गाइस इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो कोई भी और अपडेट डेमो टीम वगैरह शेयर हो जाएगा टेलीग्राम पे, तो जुड़ जाना दोस्तों। आप टेलीग्राम वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। थैंक यू गाइस, मिलते हैं मैच टाइम पे।